क्या होगा अगर आप जो भी पढ़ो वो आपको हमेशा के लिए याद हो जाए और आप चाहकर भी उसे ना भूल पाओ आपने इस टॉपिक पर यूट्यूब पर पहले भी बहुत सारे वीडियो देखे होंगे किसी ने कहा होगा बादाम खालो तो किसी ने कहा होगा सुबे टहल लो लेकिन आज मैं आपको जो बताने वाला हूँ वो काफी ज्यादा डिफरेंट है और अगर आपने इसको समझ लिया तो आपको अपना पढ़ा हुआ पहले के मुकाबले ज्यादा याद रहने लगेगा और इसके लिए जानना जरूरी है कि आखिर आप पढ़ा हुआ भूल के हो जाते हो मुझे एक चीज बताओ तुम्हें ऐसी कौन सी चीज है जो हमेशा याद रहती है किसी खुबसूरत से इंसान की शकल, किसी दोस्त की बातें, किसी अच्छी फिल्म की बढ़िया सी कहानी कोई बहतरीन सा गाना या कोई बहुत दुखी कर देने वाली घटना ये ऐसी चीजे हैं जो आप चाहकर भी नहीं भूल पाते आपने कभी इनको याद करने की कोशिश नहीं की थी लेकिन फिर भी ये आपके दिमाग के गहराईयों में है और आप इने हमेशा याद रखते हो लेकिन अगर बात करें किसी साधारन सी घटना की तो वो आपको याद नहीं रहती यहां तक की हो सकता है आपको ये भी नयाद हो कि आपने परसों रात को खाने में क्या खाया था तो अब आपके साथ क्या हो रहा है जो चीज आप याद नहीं भी रखना चाहते दिमाग उसको याद रखता है क्योंकि उसको वो चीज़ें पसंद है और जो आप दिमाग को याद रखवाना चाहते हो वो वह भूल जाता है अब जानते हैं कि जो चीज़ें आपको याद रहती है उनमें common क्या है उनमें common है एक भावना, एक emotion, गाना आपको मजा देता है घटनाएं रोचक होती हैं, किसी खूबसूरत लड़की या लड़के की शकल आपको अच्छी लगती है कोई बुरी घटना आपको दिल से दुखी कर देती है ये सारी चीज़ें जो आपको याद हैं ये आपकी खुशी या गम की भावनाओं से जुड़ी हुई है और साथ ही एक और चीज़ है, ये सारी चीज़ें जो आपको याद रहती हैं ये इंट्रेस्टिंग है आपके दिमाग को इन में मज़ा आता है आपकी तारीफ हो या आपकी बुराई हो वो आपको हमेशे याद रहती है क्योंकि वो आपकी भावनाओं से जुड़ जाती है वो आपके लिए यादगार बन जाती है अब आप पढ़ाई को इंट्रेस्टिंग बना सकते हो या नहीं ये आपके हाथ में है लेकिन आप पढ़ाई को भावनाओं के साथ जरूर जोड़ सकते हो और उसका तरीका अब मैं आपको आगे बताने वाला हूँ देखो सबसे पहले आपको पढ़ाई को अपने इंट्रेस्ट से जोड़ना पड़ेगा क्योंकि जो चीज इंट्रेस्टिंग होती है वो जरूर याद रहती है अब आप कहोगे पढ़ाई में इंट्रेस्ट नहीं है मुझे इसलिए कुछ भी याद नहीं होता तो इंट्रेस्ट जगाने का एक बहुत सिंपल सा तरीका है देखो आपको अगर कहीं पर भी जाना है तो आपको उस मंजिल में इंट्रेस्ट होता है ना की रास्ते में पढ़ाई एक रास्ता ही है जो आपको अपने गोल तक ले जाता है अब अगर आपको अपनी पढ़ाई में इंट्रेस्ट नहीं है इसका मतलब ये है कि आपके पास अभी तक अपना कोई गोल नहीं है तो सबसे पहले लाइफ में आपको अपना एक ऐसा गोल बनाना पड़ेगा जो वाकई में इंट्रेस्टिंग हो आपकी भावनाओं से जुड़ा हुआ हो और आप वाकई में वहाँ पहुँचना चाहते हो या वैसा बनना चाहते हो अब जब एक बार आपका अपने गोल में इंट्रेस्ट सेट हो गया तब उस गोल को अचीव करना ही आपकी लाइफ का एक मातर मकसद होगा और इस गोल को अचीव करने के लिए किया जाने वाला हर काम आपको जरूरी लगेगा और अगर कोई चीज जरूरी लगती है तो ये भी हमारी भावनाओं से जोड़ जाती है तो इस तरह से आप अपना एक गोल बना कर उसे अपनी पढ़ाई के साथ जोड़ कर पढ़ाई में इंट्रेस्ट क्रियेट कर सकते हो लेकिन अगर ये चीज भी आपके लिए काम नहीं करती है तो आपके पास एक और सल्यूशन है वीजूल्स देखो हर घटना जो आप देखते हो जो आपको अच्छी लगती है वो आपको हमेशा याद रहती है तो आपको अपनी पढ़ाई को वीजूल के थुरू पढ़ना शुरू करना चाहिए कोई कॉनसेप्ट अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप कुछ ऐसे वीडियो देखिए यूट्यूब पर जहां पर उस कॉनसेप्ट को वीजूल्स के थुरू या डायग्राम के थुरू समझाया गया हो कभी कभी केवल अक्षर काफी नहीं होते किसी चीज को हमारे दिमाग तक अंदर ले जाने के लिए लेकिन कोई चित्र या फिर कोई वीजूल ये काम बड़े आराम से कर सकता है या आप चाहो तो अपनी पढ़ाई में खुद वीजूल्स को इमेजन कर सकते हो जैसे कि न्यूटन के सिर पर अगर एपल गिरा था ये लाइन सुनते ही सबसे पहले आपका दिमाग यही इमेजन करेगा कि न्यूटन पेड़ के नीचे बैठा हुआ था वो पेड़ कैसा था और जब उसके सिर पर एपल गिरा होगा तो उसे कैसा फील हुआ होगा तो जिस भी बच्चे ने बच्पन में ये बात पड़ी थी कि न्यूटन के सिर पर एपल गिरा था वो ये घटना कभी नहीं भूलता क्योंकि उसने इस चीज को इमेजन किया था इस घटना के मन में वीजुल्स बना लिये थे आपके दिमाग को वो करने में बड़ा मज़ा आता है वो चीज उसे हमेशा याद रहती है तो आई होप कि आप जब पड़ाई करने बैठोगे तो इस टेकनिक को एक बर यूज़ करके जरूर देखना डेफिनेटली आपको इससे बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगी और अगर ऐसा हो तो मुझे पड़ाई करने के बाद इस वीडियो पर वापस आकर कमेंड करके जरूर बताना और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा है तो इसको शेयर करना मैं मिलूँगा आपसे अगले वीडियो में जो आपके जीवन में सकारात्मक उर्जा को भर दे और आपको दिखाए एक सही दिशा सुनते रहिए मन की आवास